महराष्ट की सियासी लड़ाई मुंबई और दिल्ली में लड़ी जा रही है दिल्ली में जहां के सुप्रीम कोट के पाले में है वही मुंबई में बैट कर प्रदेश के दिगज नेता सियासी गड़िज बैठा रहे है शिवसेना, NCP और कॉंग्रेस अपने विधायकों को तूटने से बचा रहे है और भाजपा और उसका साथ देने वाले शरत पवार के भती जे अजीज पवार का दावा है कि वे बहुमत हासिल कर लेंगे इस बीच खबर सामने आई है कि NCP के दो विधायक गुडगाओं से मुंबई वापस आ चुके है महराष्टर के मुख्यमंत्री देवेंद फन्विस मुख्यमंत्री कार्याले पहुचकर काम चुरू कर चुके है वे आज सुभा मंत्राले पहुचे यहां उन्होंने अपना नया कार्याले भी शुरू कर दिया और पहले काम के रूप में मुख्यमंत्री राहत कोश के एक चेक पर हस्ताक्षर भी किये इससे पहले राजिपाल भगत सिंग कोशियारी दिल्ली से मुंबई पहुचे मुंबई में शिफसेना न्सीपी और कॉंग्रिस के नेताओं ने राजभवन पहुच कर बहा के अधिकारियों को अपने विधायकों कि समर्थन की चिठी सौपी है इस बीच अजीद पवार मंत्राले पहुचे और काम का शुरू किया न्सीपी ने दावा किया है कि अजीद पवार और एक अन्य विधायक को छोड़कर शेश सभी शरत पवार के साथ है इसके बाद पार्टी ने अजीद पवार को मनाने की और कोशिश की न्सीपी में नंबर दो के नेता चगन भुजवल ने अजीद पवार से मुलाकात की और उन्हें मनाने की कोशिश की शिवसेना हमेश्या की तरहां भाजपा पर हमलावर है अब उसने सामना में लिखा है कि भाजपा का बहुमत साबित करना भैसे का दूद निकालने जैसा है पार्टी मुख्यपत्र में अजीद पवार को भैसे की उपमा दी गई है कहा जा रहा है कि देविन फंविस के बहुमत की छलक तो विधान सभाज स्पीकर के चुनाव के समय मिल जाएगी राजपाल भगत सिंग कोश्यारी ने उन्हें कथित तोर पर 30 नवंबर तक बहुमत साबित करने को कहा है यदि सुप्रीम कोड इससे पहले बहुमत साबित करने को कहता है तो ततकाल सदर बुलाया जाएगा और विधायकों को पद एवंब गोपनेता की शपत दिलाए जाएगी लंबे अर्चे से कॉंगरिस नेता जोतरा जे सिंधिया कुछ असहज नजर आ रहे हैं सर्जिकल स्टाइक और धारा 370 जैसे मसले पर उनका रुख कॉंगरिस से अलदा नजर आया अब जोतरा सिंधिया दोरा अपने स्टेटस में किये गए बदलाव से नेताओं की बीच इसको लेकर चर्चा शुरू हो गई है महराश्ट में हुए विदानसवा के चुनाओ के दोरान कॉंगरिस की ओर से उन्हें चुनाओ प्रभारी बनाया गया था वे लगातार मद्दपर्देश में अपनी ही पार्टी की कमलना सरकार पर सवाल भी उठाती रहें पिछने दोनों उन्हें मद्दपर्देश की प्रदेश कॉंगरिस कमेटी का अदेश बनाया जाने की मांग उठी लेकिन कॉंगरिस आला कमान ने मद्दपर्देश विदानसवा चुनाओ में जीत के बास से अब तक इस पर कोई निर्ण नहीं लिया कॉंगरिस प्रदेश तद्देश बनने को लेकर जब जोतरा संदिया से सवाल किया गया था तो उन्होंने कहा था कि मैं जनता का सेवक हूँ जोतरा संदिया ने इस से पहले अपने ट्विटर स्टेटरस पर पूर्व सांसद ten और पूर्व किंडरी मंतिर लिखा था लेकिन अब वहां समा सेवी और किरकेश प्रेमी लिखा है जोतरा सिंदिया लोकसवा चुनाओ के दोरान राहुल गांदी की टीम में शामिल सबसे एहम सदस्वें में से एक थे लेकिन वे खुदी अपने शेत्र में चुनाओ हार गए मंद़ परदेश में भारी बारिश के दोरान चंबल इलाके में आई बार के बाद वे लगातार गांगां जाकर लोगों से मिले और परदेश सरकार से उन्हें जल्द रहात देने की बात कही जो रहात आज तक नहीं मिल पाई कमलना सरकार में मौझूद जोतर देश सिंदिया समर्थक मंतरी लगातार उन्हें परदेश कॉंगरेस अध्यक्ष बनाए जाने की मांग उठाते रहे हैं अगर मानी सिंदिया जी को सुनें तो हमेशा उन्होंने ये कभी नहीं कहा कि मैं निता हूँ उन्होंने ये ही कहा है कि मैं जन्सेवा में हूँ और मेरे फादर ने जब मुझे ये सौपा था तो उन्होंने ये ही कहा था कि नेता की तरह नहीं बलकि एक जन्सेवा की रूप में जन्ता की सेवा करनी है और उन्होंने अगर टूटर हैंडिल बदलाए तो ये बहुत आ रहा है कि चर्चाओं में गर्मी क्यों आई कोई भी राजनिता राजनेतिक व्यक्ति प्रतम उसका पद है पॉब्लिक सर्वेंट यदि सिंधिया जी ने अब पॉब्लिक सर्वेंट अपना ट्वीटर हैंडल किया तो उनको मैं बदाई देता हूं और स्वागत राजनिती स अंत के रूप में पहचान वाले जोशी की पार्थिवदेही राजधा ने इसे भाजपा प्रदेश कार्याले में अंतिम दर्शन के लिए रखी गई यहां से करीब साड़े दस बजे परिजन और भाजपा कारिकरता पार्थिव देल लेकर हाज पिपरिया रवाना हुए जोशी का 91 की उम्र में रविवार को निधन हो गया था भाजपा कारयाले में लोगों ने उन्हें नम आखों से अंतिम विदाई दी उन्हें अंतिम विदाई देने पूर्व मुख्यमंतरी शिवरास सिंग चोहान भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंग सांसद नंध कुमार सिंग चोहान संगठन महामंतरी सुहास भगत नरुतम मिश्रा सहित कई नेता बड़ी संख्या में पहुचे भाजपा कारेले में जोशी कोशिधांचली अर्वित करने दूर दूर से भाजपा कारे करता है हर्याना के पूर्व राजपाल कप्तान सिंग सोलंकी भी पहुचे शिवरास सिंग ने कहा कि देश के एक राजनितिक संथ हमेशा के लिए विदा हो गए उनके कार सदह हमें प्रेना और मारदर्शन देते रहेंगे ठीके सब मुर्वन देवेट्टी हमारे बीश से चला गया जिसका जीवन राष्ट को सब्सक्राइब देश्ट जीवन जीवन जीए राजनितिके अत्तर भी जैसे कमल कीचण में रहके भी निलत रहता है जैसे राजनितिके में भी एक संथ की तरह तो नोने अपना जीवन जीए पूर्व मुख्यमंत्री केलाश जोशी के निधन पर मध्यप्रदेश सरकार ने राज के शोग घोशित किया है 26 नवंबर तक राज के शोग रहेगा इस दौरान सरकारी इमारतों पर राष्ट भज आधा जुका रहेगा सरकारी तर पर कोई भी मनुरंजन वाला कारिकरम नहीं होगा केलाश जोशी मध्यप्रदेश के पहले गैर कॉंग्रेसी मुख्यमंत्री थे 26 जून 1977 से 17 जनवरी 1978 तक सीएम पत पर रहे वे जनसंग के समय संगठन को मध्यप्रदेश में मजबूत करने के लिए काम करते रहे 1955 में केलाश जोशी पहली बार हाट पिपलिया नगर पालिका ध्यक्ष रहे इसके बाद 1962 से निरंतर देवास जिले के बागली से विधायक रहे 1951 में वे भारती जनसंग के स्थापना के सदस भी रहे इमर्जनसी के दोरान करीब एक महें तक भी भूमी गत रहे इस दोरान 28 जुलाई 1975 को उन्हें गिरफतार कर लिया गया था जिसके बाद उन्हें 19 महें तक नजरवन रखा गया सीएम बनने के बाद 1978 में स्वास्थ खराब होने की वज़ह से उन्होंने सीएम पत से स्तीफा दे दिया था वे भोपाल से सांसद भी रहे और मध्रदेश के मुद्दों को संसद में उठाया केलाज जोशी के बेटे दीपक जोशी शिवरा सिंग चोहान की सरकार में मंत्री भी रहे हैं मध्रदेश के मुख्य मंत्री कमलनाथ ने ट्विट कर शोक व्यक्त करते हुए कहा कि मर्दभाशी सरल सहज व्यक्तित्प के धनी केलाज जी का निधन राजनी की छेतर की एक अपून ये च्छती है परिवार के प्रती मेरा शोक समवेदनाए हैं इश्वर उन्हें अपने श्री चर्णों में स्थानवा परिजनों को ये दुख सहने की शक्ति प्रदान करे सैंक्त मधप्रदेश के पूर्व मुखमंतरी केलाज जोशी के निधन पर शक्तिस गड़ में भी एक दिन के राज के शोक रखा गया था शक्तिस गड़ के मुखमंतरी भूपेश पगेल ने मधप्रदेश के पूर्व सीम केलाज जोशी के निधन पर दुख जताया उन्होंने ट्विट कर कहा कि मैं इश्वर से उनकी आत्मा की शांती ही तु प्रात्ना करता हूं इश्वर शोकाकुल परिवार को ये दुख सेहन करने की शक्ति दे कि गोश्णा की आत्माटर मंगाने के बाद भी पाकिस्तान पर टमाटर संकट बरकरार है पाकिस्तान में टमाटर चार सो से पांसो रुपए किलो विकरा है ऐसे में ट्विटर के जरी भारती किसान यूनियन की जहाबूआ जिला एकाई ने इमरान खान को कहा है कि बागा बॉर्डर से आपके देश में टमाटर जाते थे लेकिन आतंकवादियों और आपकी सेना ने हमारे देश के निर्देश लोगों पर हमले किये आतंकवाद खेलाया 26-11 वा पुलवामा जैसे हमले करवाए इसके बाद हमारे देश और हमने आपको टमाटर नहीं देने का फैसला लिया पाकिस्तान में जनता की टमाटर को लेकर खराब हालत के बाद हम टमाटर उतपादक किसान इस नतीज़े पर पहुंचे हैं कि अगर पाकिस्तान भारत के दुश्मनों को हमारी सरकार को सौप दे और अनाधिकरत रूप से कबजा किये कश्मीर को शांती पूर्वक भारत को सौप दे तो भारती किसान यूनियन जाबुआ जिलाएकाई अपने जिले के टमाटर उतपादक किसानों को बैठा कर आपके देश में टमाटर भीजने पर विचार कर सकती है किसानों ने आखिर में लिखा है कि अमीद है कि आप हमारे इस पस्ताओ को गबीरता से लेंगे अपने देश के नागरिकों के हित में इस पर विचार करेंगे जाबुआ के किसानों ने कई साल तक पाकिस्तान को टमाटर निर्याद किये है किसान यूनियन के जिलाद्यक्ष महेंद हमण ने कहा कि 18 सितंबर 2016 को हुए उरी आतंकवादी हमले के बास से किसान नाराज से और पाकिस्तान टमाटर भीजना बंद कर दिया था इससे पहले करीब गिर दशक से पाकिस्तान टमाटर जहां से बेजे जाते थे ग्राम बावरी पेटलावा सहित आसपास के ग्रामी शेतरों के 150 से अधिक किसानों ने इस पत्र के माद्यम से पाकिस्तानी प्रधान मंत्री के सामने अपनी बात रखी है और इस पत्र पे हस्ताक्षर किये है रिवान अगर निगम और भारती जंता पार्टी के बीच विवाद बरता जा रहा है दोनों के बीच आए दिन किसी ना किसी बात को लेकर जंग छिडी रहती है तादमामला निगम कार्याले में बने नवनिर्मित परिशद भवन ने लोकारपन का है बारती जंता पार्टी के पतादिकारियों ने पार्शदवा महापौर के साथ मिलकर भवन के लोकारपन की बात रखी भवन के लोकारपन को लेकर तमाम पदाविकारी कारयाले पहुचे और जहां निगम अमले के साथ बैठी पुलिस की टीम ने भजपईयों को कारयाले परिश्चर के अंदर घुसने से ही मना कर दिया जिसके बाद भाजपा कारे करता इसके विरोध में आ गए और परिश्चर के अंदर बने राम जान की मंदिर पर बैठ कर सुन्दरकान का पाठ करना शुरू कर दिया बाजपईयों ने निगम आयुक्त द्वारा परिश्चर कारयाले के बंद कराये गेट का ताला तोर कर लोकारपन भीकर डाला नगर निगम आयुक्त का कहना है कि मुझे लोकारपन की जानकारी नहीं है मुझे कल एक पत्र मिला था लोकारपण के संबन में जिस पर मैंने बताया था कि अभी परिशत का कारे अधूरा है और बवन थेकेदार के पास है जिसका कारे पूर्ण होने के बाद वैन लिगम को सौपेगा लोकारपण की तो मेरे को कोई जानकारी इस रूप में नहीं है कल शाम को 6.30 बजए एक पत्र जरूर हमाए अध्यक्ष का मिला था तो उन्हेंने कहा तो हमने उनको आउगत कराया कि अभी तो यह भावन कंप्लीट ही नहीं हुआ है इसमें ना तो एलेक्ट्रिक का काम हुआ और ना फरनीचर का काम हुआ सीविल वर्क भी अभी अधूरा है भवन तो अभी संवितापकार के पाश है अभी उसको पहले कंप्लीट करेगा फिर हैंडोबर करेगा उप्रून होगा इसके बाद लोकारपण की बात हो सकती है इस मामले में पूर्व मंत्री राजें शुक करती है उन्होंने बताया कि एक हफते पहले इसका उद्गाटन प्रदेश सरकार के मंत्री को बुला कर करने की तैयारी थी जब अधूरा था तो लोकारपण क्यूं कर रहे थे हम तो एक हफते बात कर रहे हैं गौरतलव है कि राजें शुकल को निगम द्वारा वसूली का नोटिस दिये जाने के बाद से राजें शुकल के समर्थक और निगम आमने सामने आ गये हैं पोस्के दवाव के बीच अपनी उपस्तिती दज करवाने करें अकसल वादिया थी जब विकास के कामों के साथ भद्धा मजाग किया जाएगा तो फिर यहीं होगा पोस्के दवाव के बीच अपनी उपस्तिती दज करवाने करें अकसल वादियों ने किरंदूल में आगजनी की घटना को अंजाम दिया दोपहर के समय एनमडीयसी की पीएस्टी स्प्रिनिंग इलाके में नकसलियों ने दस वाहनों को फूप दिया बड़ी संख्या में पहुंचे नकसली गटनाइस्टल पर मवजूद चालक मज़दूरों के मुबाइल धील उट कर लेकर वारदात के काफी देर बाद फोर्स मौके पर पहुंची तब तक नकसली खटना को अंजाम देकर जंगल में भाग चुके थे NMDC के नए प्रोजेक्ट SP3 प्लांट के लिए रास्ता निर्माण और पहाडवास सम्तली करण किया जा रहा है इसी कारे पर लगे 6 दिपर 2 डूजर और 1 JCB को आग लगा दी गई वहां चालक और अन्य लोगों के मताबिक करेब 100 की संख्या में नकसली पहुचे थे इनमें से आधे से पास हत्यार थे उन्होंने वहां काम करने से मना करते हुए लोगों को धंकाया कि दोबारा नजर आए तो मार दिये जाओगे इस वारदा को मालंगीर एरिया कमेटी के नकसलियों के साथ ही दर्भा डिवीजन के लीडर साइनात और मिलिटरी दलम के 26 नंबर पलाटून कमांडर देवा ने अन्जाम गिया है इलाके में NMDC के SP team screening plant के लिए पहाड में चटान काटाई और समतली करन किया जा रहा है यह कांग डक्षन भारात की दो कमपनिया सूरिदे और रतना के मार्ध्यम से चल रहा है नर्सिंगपुर जिले की पवित्र नगरी कही जाने वाले बर्मान चौकी छेत्र में एक दिल तहला देने वाली खतना सामने आई है अपनी मा और नानी के साथ सोई करीब 6 वर्ष ये बालिका जाना गायब हो गई परिजनों ने इसकी शिकायट 6-3 पुलिस जफ में कि जिसके बाद पुलिस को सर्चिंग के दौरान एक खंडर लुमा मकान के पास बालिका का शब मिला बालिका का शब मिलने की सूचना मिलने के बाद पुलिस अधिक शिकर गुरू करन सिंग एवं एस्पी राजिश दिव पारी में तक कर मौके का मौइना किया जिला पुलिस अधिक्षफ में बताया कि शब की पथम जांच में बालिका करने का मामला सामने आ रहा है छे वर्शी मासूम बच्ची के मिर्मम हत्या से छेत्रे जनता में आकरोश है चोखी प्रभारी ने बताया कि मामले में कई बिंडू पर जांच की जा रही है जिस जगहां बालिका कर्शा मिला है वहां कोई नहीं रहता है मौतिका के परिजनों से भी आरोपी को लेकर पूछटाच की जा रही है साहयत प्राध्यापक परिक्षा में चैनेत उमीदवारों ने डॉक्टर अमबेचर की जन्मिस्थली पर मुंदन कराया और फिर भोपाल के लिए पद्यात्रा शुरुकी इस दौरान धाई सो से भी ज्यादा की संख्या में उमीदवार महां मौजूद रहे तीन हजासे अधिक उमीदवारों के इस प्रदर्शन में जुन्मे की संभावना है पद्यात्रा के दौरान ये सभी उचिशिक्षा मंत्री जीतु पतवारी के छितर से होकर भी गुजरेंगे ऐसे में पुलिस ने सभी को हिटायद दी है कि वे मंत्री के गाउं में दाखिल ना हो इस दौरान ये मैसेज वारल हुआ था कि कुछ प्रदर्शनकारी मंत्री जीतु पतवारी के गाउं पहुँचकर भी मुंदन करवाएंगे इनके मसले को लेकर जीतु पतवारी और कॉंग्रेस सरकार इने फिर्फ आश्वाशन दे रहे हैं यह उमीदवार कई बार उच्छिशीक्षा मन्तरी जीतु पतवारी से परिस्ठापना को लेकर आग रह कर चिके हैं जीत्रूपटवाई जी है उनोंने कई बार अपनी बातों पर ही इसकी रहेते हैं कई बाधर हमें आसवासन दिया वह वहार आप नमयोर को पहते हैं लेका का मुदैंट Stage those अगर योग्यता की कदर मत्यपदर्श असर इस तरीके से करती है तो हम भी भीक मांग करके मत्यपदर्श द्राशन को नीचे दिखाएंगे और यह बता देंगे उनको कि PhD नेशेट करने वाले लोग बाहर सरकों पर भीक मांग रहे हैं और आप आयोगे लोगों के आतिती उद्वानों को कालेज में बिढा गलके प्री का खिला रहे। आपकारी बिभाग पर रिश्वत लेने के आरूप लग रहे हैं। के लिए पर हैद सो रुपे मजिस्ट्रिट के बाबू को देना पड़ता है। इस पूरे मामले में जहां दोनों सिपाहियों ने कैमरे से अपने नजर बचाई वहें। दूसरी और आला अफ्रान इस मामले में कोई भी प्रतिक्रिया देने से बचते नजर आए। शेतरपूर के सिविल नाइस थाना चेतर में सतना से काम दिलाने के बहाने एक नावाल एक जुपती को पती पत्नी ने घर में बंदख बना कर रखा। इसकी सूचना जैसे ही पुलिस को लगी पुलिस ने महले वालों की मदस से नावालिक को छुआया। शे दिन पहले सतना से काम दिलाने के लिए राकी सेन और मुके सेन इससे लड़की को शतर पुर लाये थे। लेकिन काम ना दिलाकर उस पर देवयापार का दवाव बना रहे थे। जब नावालिक जुपती नहीं मानी तो पती पत्नी ने उसे घर पर बंदख बना लिया। लेकिन किसी बहाने से नावालिक घर से भागी और मुहले वालों को अपनी आप बीती बताई जिसकी सूचना लोगों ने पुलिस को दी। पुलिस ने मुख्य पर पहुँचकर नावालिक से जब पूच्टाच की तो उसने पूरी घटना बयान कर दी। पुलिस ने नावालिक जुपती की रिपोर्ट पर रामरा चौरसिया और उसके किराएदा राकी सेन को देवियापार करवाने के दवाव बनाने के आरोप में गरफतार कर लिया है। राकी का पती मुकेश सेन फरार बताये जा रहा है। पुलिस को फिर रेक बनाने के दवाव बनाने का आरोप में गरफतार हो गए फरार है। कांकेर पुलिस को फिर एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। दिर रात पुलिस ने दो तसकरों को गांजे के साथ पकड़ लिया है। पकड़े गे गांजे की कीमत सारे तीन लाक रुपे बताई जा रही है। गांजे की इस खेप ओड़ी साथे मलकान गिरी से गांजे की ओर ले जाकर बेजने की फिराक्ती मुक्बिर से सूजना मेली की कोंड़ागाओं की ओर से दो व्यक्ति सुफ्ट कार में गांजा लेकर आ रहे थे। जिस पर कांगे पूलिस में तत्काल एक्शन दिया और गांजा तसकार रोकोगर अफ्तार कर दिया। मालतान के जिला कर रहने वाले से वहएं। गर्वतार किया गैए mr. कि ने गांजा के आउनी दिया वाले की कोरणाब मद्यप्रदेश की पोलिस के जहांप पूलिस को मुक्बिर से संदे सुछना मिली की एक सफद रंगनी कार में कोछ व्यक्ति गांजा लेकर ओडिशा के खर्यार रोड से बागबाहर होकर राइपुल की ओर निकल रहे हैं इस पर बागबाहरा पुलिस में घिरबंदी की और गांजा तफकरों को पकड़ा स्वचिता को लेकर मुंगावली में बैठका आयोजन किया गया जिसमें सभी शाष्किय वा अर्धशाष्किय विध्यालों के छात्र शात्राओं ने सांस्कृतिक कारेक्रमों के माध्यम से स्वचिता का संदेश किया इस मौके पर पहुँचे छेतरे विधायक दुजेंद्र सिंग ने नगर को स्वच बनाने के लिए सभी नगरवासियों से सहयो करने की बात कही साथ ही जिलाविकारी जॉक्टर मन्जू शर्मा ने नगर को स्वच बनाने के लिए कठोर बनने वास सड़क पर कचरा फेकने वाले लोगों पर डंडात्मक कारवाई करने की बात कही इस दोरान नगर को सच बनाने को लेकर नगरवासियों से भी विचार मांगे गए कारिक्रम के उप्रांस जिलाविकारी ने सभी को नगर को सच बनाने के लिए शपत दिलवाई कारिक्रम में बड़ी संख्या में आम जन के ये साथ साथ आला अधिकारी मुझूद रहे हर जिले में यह प्रैस में जारेगी स्वक्षता हमारा बनी रहे और यह जो प्रतिस पर्धा होती है जन्वेर में सर्वेक्शन टीम भी आएगी तो पूरे देश के लगबग चार जारस उपर की जो सिटीज है उनमें प्रतिविता होती है तो उस दिशा में हमारा यह था कि ज काई में कोशिश किये कि हमले मुहीब जोड़े और प्रबुद्वर्व को भी जोड़े तो जो पब्लिक पार्टिसिपेशन होता है हमेशा उनी से अच्छे सुझाव भी मारे पास आपाते हैं कि हमारा मुगाउली के सहर बासियों का सो भाग गए कि हमने के बद सुनाता जब कि समार्ट के बड़े बड़े सहर पहले समार्ट सिटी में लिए जा रहा है लेकिन हमारे मुगाउली के नगर बासियों का हम सब का सो भाग गए कि एक हमारा छोटा सा सहर एक तैसी लेविल का सहर जिसको स्मार्ट सिटी बनाया जा रहा है और अगर इसका नाम स्मार्ट सिटी रखा हो ही गया है तो मैं चाहता हूँ कि बास्तों मैं इस सहर को स्मार्ट ही हमको बनाना है लेकिन इस सहर को स्मार्ट ना तो मैं बना सकता हूँ और ना हमारी कलेक्टर महदय बना सकती है ना हमारी एक्ष बना सकती है ना हमारे सीमो बना सकते है अगर हमको सहर को सक्ष बनाना है और स्मार्ट बनाना है तो उसमें आप सबका सहयोग सबका युवदान जरुद चाहिए आप देख रहे हैं दखल नियूद को संगित की स्षवलहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चम्ला के भीड़ू नकसलवादियों के गर्ट जोपडीसे म्हलों थेलों से मेलों थ्यूदक उस तक पकडेंडियों से सडकों तक गाउंuk से शहरों तक व्यापार से उद्योगों थ्यास धकनीरया इ impacted आप देख रहे हैं दखल न्यूज